नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे पहले दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों की, फिर बात करेंगे हरियाणा की खास खबरों की। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार का फैसला रोका, कांवड़ रूट की दुकानों पर नेम प्लेट जरूरी नहीं, कहा दुकानदारों को नाम बताने के लिए मजबूर ना करें। मानसून सत्र के आज पहले दिन संसद में नीट एग्जाम पर हुआ हंगामा। राहुल बोले देश का एग्जामिनेशन सिस्टम फ्रॉड है, तो वहीं शिक्षा मंत्री ने कहा चिल्लाने से झूठ सच नहीं हो जाता। अंबाला के नारायणगढ़ में पांच लोगों की हुई हत्या, जमीनी विवाद के चलते सगे भाई ने दिया वारदात को अंजाम। जम्मू के शौर्य चक्र विजेता के घर पर हुआ आतंकी हमला, सेना की फायरिंग में मारा गया एक आतंकी, साथ ही एक जवान और आम नागरिक हुआ घायल। आज सोने चांदी के दामों में रही गिरावट, गोल्ड दो सौ चौंतीस रुपये गिरकर तिहत्तर हजार छह सौ पर आया, तो वहीं चांदी भी छह सौ पचपन रुपये फिसल कर अट्ठासी हजार तीन सौ अट्ठाईस रुपये प्रति किलो पर आई। बात करें शेयर बाजार की तो शेयर बाजार में फ्लैट कारोबार रहा। सेंसेक्स अस्सी हजार छह सौ और निफ्टी चौबीस हजार पाँच सौ के स्तर पर कारोबार कर रहा। रिलायंस के शेयर तीन प्रतिशत टूटा। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियां। बात करते हैं हरियाणा की खास खबरों की। नूह में आज ब्रजमंडल जलाभिषेक शोभा यात्रा को लेकर पुलिस की ओर से नूह को पुलिस किला बना दिया गया, जहां आसमान से जमीन तक पुलिस हर गतिविधियों पर नजर बनाए रखी हुई थी। आपको बता दें कि अरावली पर्वत पर भी पुलिस, पैरामिलिट्री व कमांडो के जवान तैनात किए गए थे, जहां ड्रोन द्वारा अरावली पर्वत के आसपास के स्थानों की निगरानी रखी गई। इसके साथ ही नूह पुलिस द्वारा नूह शहर, नलहेश्वर मंदिर, अरावली पर्वत, बड़कली चौक, झिरकेश्वर मंदिर समेत व यात्रा समापन स्थलों तक की निगरानी की जा रही थी। इतना ही नहीं, डॉग स्क्वाड और घोड़ा पुलिस को भी तैनात किया गया था। इसमें अर्धसैनिक बलों के जवान, जिसमें सीआरपीएफ, आरएएफ सहित अन्य कई कंपनियां तैनात रहीं। बताते चले कि खास बात यह है कि ब्रजमंडल जलाभिषेक शोभा यात्रा नूह में बाहरी राज्यों व जिलों में शामिल होने के लिए आने वाले लोगों की गाड़ियों की वीडियोग्राफी की गई। उनको पूरी तरह से चेक किया गया ताकि किसी प्रकार की कोई विस्फोटक सामग्री, हथियार इत्यादि यात्रा तक ना पहुंच सके। आम जन में सुरक्षा की भावना पैदा करने के लिए इलाके में पुलिस अधीक्षक नूह की मौजूदगी में रविवार को फ्लैग मार्च भी निकाला गया था। मुख्यमंत्री नायब सैनी ने विपक्ष पर जुबानी हमला करते हुए कहा कि जिनके खुद के वही खाते खराब हैं, वे वर्तमान सरकार से हिसाब मांगने की बात कर रहे हैं। साथ ही कहा, विपक्ष ने अपने कार्यकाल में विकास के नाम पर केवल लोगों से झूठ बोलकर वोट लेने का काम किया है, जबकि असली विकास कार्य तो वर्ष 2014 के बाद देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और प्रदेश में पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने किया है। विपक्ष के पास झूठ बोलने के अलावा और कुछ नहीं है। दरअसल आपको बता दें कि मुख्यमंत्री धन्यवाद यात्रा के दौरान गांव डबरी में उपस्थित जनसमूह को संबोधित कर रहे थे, जहां उन्होंने कहा कि विपक्ष ने अपने कार्यकाल में जनता की उम्मीदों के अनुरूप कार्य नहीं किया और अब वह झूठ बोलकर जनता से वोट मांगने की उम्मीद कर रही है। साथ ही आपको ये भी बताते चले कि रविवार को नायब सैनी सबसे पहले सेक्टर सात स्थित श्री करेश्वर महादेव मंदिर पहुंचे। इसके बाद गांव डबरी पहुंचे। वहां पर भी ग्रामीणों ने गर्मजोशी के साथ मुख्यमंत्री का स्वागत किया। मुख्यमंत्री ने ग्रामीणों की समस्या सुनी और ग्राम पंचायत द्वारा रखी गई समस्याओं का शीघ्र समाधान करवाने का भरोसा भी दिया। सीएम ने कहा कि डबरी गांव में एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए के विकास कार्य हो चुके हैं और आगे भी विकास कार्य चलते रहेंगे। इस दौरान मुख्यमंत्री ने अपने ऐच्छिक कोष से गांव में विकास कार्यों के लिए 11 लाख रुपए की अनुदान राशि देने की घोषणा भी की। हरियाणा के पूर्व गृह मंत्री अनिल विज ने कहा कि कांग्रेस के बापू बेटे यानी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा को एक लहर महसूस हो रही है, जो इनको उड़ाकर हिंद महासागर में फेंक देगी। विज ने कहा कि कांग्रेस बाहर निकली है भाजपा का हिसाब मांगने, लेकिन सामने आ रहा है कांग्रेस का हिसाब जो उन्होंने किया है। दरअसल अनिल विज ने कहा कि अब आम आदमी पार्टी की जमानत जब्त हो चुकी है। हर प्रदेश में जाकर लोगों को लालच देते हैं, लेकिन लोगों ने इन्हें ठुकरा दिया है। आपको ये भी बता दें कि पत्रकारों से बातचीत करते समय अनिल विज ने ये सब बातें कही। साथ ही ईडी द्वारा कांग्रेस विधायक पर की गई कार्रवाई पर दीपेंद्र हुड्डा ने कहा था कि कांग्रेस की एक लहर चल रही है जिससे भाजपा डर रही है और ईडी का उपयोग कर रही है। इस पर तंज कसते हुए विज ने कहा कि हाँ, एक लहर चल रही है जो कांग्रेस के बापू बेटे को उड़ाकर हिंद महासागर में फेंक देगी। वह आंधी और तूफान चला रहा है जो इनको ही उखाड़ कर फेंक देगी। अपनी मांगों को लेकर लगातार लंबे समय से शंभू बॉर्डर पर डटे हुए किसानों ने एक बार फिर 15 अगस्त तक अल्टीमेटम दे दिया है। दरअसल हरियाणा सरकार को किसान आंदोलन और दिल्ली कूच की सुगबुगाहट के बीच हरियाणा सरकार और हरियाणा के संयुक्त किसान मोर्चा एसकेएम के बीच कुछ मांगों पर सहमति बन गई है। वहीं कई अन्य मांगों में सुधार को लेकर आश्वासन भी दिया गया है। दरअसल अब किसानों ने मांगे पूरी करने के लिए 15 अगस्त तक का अल्टीमेटम दे दिया है। अगर इस अवधि में मांगे पूरी नहीं होती हैं तो किसान अगली रणनीति बनाएंगे। किसानों की मांगों पर अंतिम फैसला हरियाणा के सीएम नायब सैनी ही करेंगे। साथ में ये भी बता दें कि मुख्यमंत्री किसानों से बैठक भी कर सकते हैं।
haryana में एक के बाद एक लगातार ईडी द्वारा की जा रही कार्रवाई के बाद नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत कांग्रेस के चार विधायक निशाने पर हैं। ईडी की लगातार बढ़ रही घेराबंदी को जहां भाजपा अपने लिए फायदे का सौदा मान रही है, वहीं कांग्रेस का कहना है कि जिन स्थानों पर ईडी की कार्रवाई की जा रही है वहां कांग्रेस की जीत सुनिश्चित है। दरअसल आपको ये भी बता दें कि चुनाव में राज्य की 10 लोकसभा सीटों में से 5 पर कांग्रेस और 5 पर भाजपा ने जीत हासिल की है। इन नतीजों के बाद से कांग्रेस नेताओं के खिलाफ लगातार हो रही कार्रवाई को लेकर कांग्रेसी बदले की भावना से ओतप्रोत बता रहे हैं, जबकि मुख्यमंत्री नायब सैनी का कहना है कि ईडी स्वतंत्र एजेंसी है, उसे जो गलत लगेगा वह कार्रवाई करेगी। दरअसल रिपोर्ट के मुताबिक ईडी कुछ और कांग्रेस नेताओं को अपने निशाने पर ले सकती है। ये भी बताते चले कि तीन दिन पहले 17 जुलाई को ईडी की टीम ने महेंद्रगढ़ से कांग्रेस विधायक रावदान सिंह के ठिकानों पर छापेमारी की थी। उनके महेंद्रगढ़ और गुरुग्राम समेत पांच शहरों में फार्म हाउस और दफ्तरों की जांच की गई। इस दौरान कारोबार, कंपनी व बैंकों से जुड़े कागजात भी खंगाले गए। तो ये थी दिन भर की सुर्खियों के साथ haryana की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात कुछ ऐसी ही ताज़ा खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।